तो hi guys, welcome to Unacademy let's crack MP exam and मैं vaishali rai आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। ये हमारे Let's Crack MP exam की टीम है जो MPPSC VYAPAM जैसे एग्जाम की तैयारी करवाती है। आगे बढ़ने से पहले अपने बारे में बताना चाहूँगी कि मेरा नाम vaishali rai है। मैंने B B and B P Ed किया B S S college Barkatullah university से। मेरे पास five year plus teaching experience है और मैंने क्लैट, कैट और MPPSC के स्टूडेंट को पढ़ाया है। सी एस सी मेंस लिखा है मैंने 2016-17 में, वहीं मैंने MPPSC मेंस भी दिया है 17-18 में। और मैं एक Unacademy की एजुकेटर हूँ सिंस जून 2020 से। अगर Unacademy के बारे में बात करूँ तो Unacademy इंडिया का सबसे बड़ा ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है, जो आपको 30 प्लस कोर्सेज प्रोवाइड करवाता है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी क्यों ना करो, ये आपको डेली लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस देता है जहाँ आप टीचर के साथ चैट कर सकते हो, डिस्कस कर सकते हो एंड अपने सभी डाउट्स को पूछ सकते हो। ये आपको लाइव टेस्ट एंड क्विजेज देता है जहाँ आप अपनी परफॉर्मेंस को डेली, मंथली, वीकली बेस पे इवैल्यूएट कर सकते हो। स्ट्रक्चर्ड कोर्स जो हम सिलेबस की लाइन पे लाते हैं ताकि आप सभी को हम क्वालिटी कंटेंट दे पाए एंड अनलिमिटेड ऐसे कभी आपसे कोई क्लास मिस हो गई है या किसी क्लास को दोबारा देखना है तो आप उसे डाउनलोड करके भी अनलिमिटेड टाइम्स ऑफलाइन में भी देख सकते हैं। Unacademy ज्वाइन करने के लिए आप सभी को Unacademy ई लर्निंग ऐप को डाउनलोड करना होता है और एक छोटा सब्सक्रिप्शन लेना होता है। छोटा सा इसलिए क्योंकि हमारा जो अमाउंट है वो मार्केट प्राइस से काफ़ी कम है। एक साल की जो कीमत है मात्र आठ हज़ार आठ सौ रुपये, वहीं दो साल की कीमत है बारह हज़ार आठ सौ रुपये। लेकिन वहाँ पर भी आप मेरा कोड लगाते हो जो कि Vaishali V A I S H L I, तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलता है। एंड एक साल का आपको पड़ता है मात्र आपको पड़ेगा सात हज़ार नौ सौ बीस का, वहीं आपको दो साल का पड़ता है ग्यारह हज़ार पाँच सौ बीस का। साथ ही Unacademy ज्वाइन करने के आपके कुछ फ़ायदे भी हैं कि आपको सारी class classes structured way form में मिल जाती है प्लस कोर्स पे। साथ ही आपका जो कोर्स होता है वो मैं ही नहीं बल्कि मेरे साथ जो जितने भी एजुकेटर आपको सबकी क्लासेस वहाँ अवेलेबल होती हैं, तो आप सारी क्लासेस देख लेंगे तो आपको बहुत कम टाइम में आप सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। सेकेंडली एक चीज़ और है कि हमारा जो एक दिसंबर को फैसला जो डिले हुआ है, जैसे ही हमारा वो होगा डिसीजन आएगा, हमारे सारे एग्जाम के कैलेंडर आ जाएंगे। और जितना प्रोबेबिलिटी अगर एक दिसंबर तक फैसला आ गया तो फेब में last of Feb first week of March तक प्री हमारा हो ही जाएगा। एंड साथ ही मेंस की बात करूँ तो तीन महीने क्योंकि ऑलरेडी काम टाइम बहुत खिंच गया है, तो जो हमारा MPPSC है वो बहुत जल्दी एग्जाम कर रही है, तो अभी बहुत सही टाइम है सब्सक्रिप्शन लेने के लिए। अभी आप सब्सक्रिप्शन ले लेंगे तो आपको ये टाइम बच जाएगा।
एंड साथ ही ये भी होगा कि आप सही टाइम पे सही प्रिपरेशन कर पाएंगे। डिले हो जाएगा तो हो सकता है कि आप मेंस तक अपना कोर्स ही कंप्लीट ना कर पाए, तो ये इशू सकता है। इसलिए सब अभी टाइम कम है, वैसे ही टाइम निकलता जा रहा है और वैसे भी कोरोना के कारण बहुत हम लोगों के टाइम जो है वो डिस्टर्ब हुआ है। तो पढ़ाई डिस्टर्ब ना करते हुए Unacademy आपको डोर टू डोर सर्विस लाई कि आप घर में अपने स्मार्टफोन, केवल अपने स्मार्टफोन से आप Unacademy की क्लासेस को अटेंड करते बिना कहीं जाए हुए, मीन्स घर बैठे बैठे बिना रुकावट के आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो याद रखिएगा मेरा कोड है Vaishali, V A I S H L I. अगर आप यूज़ करेंगे तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। एंड एक साल का सब्सक्रिप्शन पड़ेगा मात्र आपको सात हज़ार नौ सौ बीस का, वहीं दो साल का पड़ेगा ग्यारह हज़ार पाँच सौ बीस का। साथ में Unacademy आपके लिए छः महीने, बारह महीने, चौबीस महीने पे नो कॉस्ट ई एम आई का ऑप्शन भी लाइए, तो इसको भी ज़रूर देखिएगा। साथ ही मेरे कोर्सेज की बात करूँ, ऑलरेडी हम तीन बजे हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, जिसमें आज मैंने जैनिज्म स्टार्ट कर दूंगी, मतलब मैं आज जैनिज्म से स्टार्ट कर देंगे हम लोग। साथ ही ये तो हम पढ़ ही रहे हैं, तो इस वीक में नेक्स्ट वीक के एंड तक हम ये तेईस चौबीस तक हम इसको भी वाइंड अप कर देंगे UNIT 5 को। तो हमारा जो पेपर वन का भाग है क्या खंड आ है या पार्ट ए है वो मेरा कंप्लीट हो जाएगा। Economics वन मेरा प्लान है, मैं आपको जो यूनिट फोर है हमारे खंड बी में उसका सोशियोलॉजी का पार्ट कंप्लीट करवा दूंगी। वहीं पेपर थ्री में मैं आपको सोलह दिसंबर से आपके लिए एनवायरनमेंट का कोर्स लाने वाली हूँ, जहाँ हम पेपर थ्री का जो एनवायरनमेंट का पोर्शन है उसे डिटेल में डिस्कस करेंगे। ऑलरेडी ये वाला कोर्स मेरा प्लस पे चल रहा है, जहाँ हम लोगों ने आज हमारी कल पहली क्लास थी, आज हमारी दूसरी क्लास रहेगी। साथ ही यूनिट वन मैंने आपको सितंबर में कंप्लीट करवाया था, यूनिट टू मैंने अक्टूबर में, यूनिट थ्री एंड फोर को हम नवंबर में वाइंड अप कर देंगे। साथ ही बहुत जल्द आपके लिए प्रारूप लेखन की क्लास भी लेके आने वाली दिवाली के बाद, ताकि हम जो प्रारूप है जिसमें बच्चों को डाउट होता है, डर भी लगता है लिखने में, वो भी हम यहाँ कवर कर लेंगे। तो ऑलमोस्ट मैं आपको सारे टॉपिक्स का कुछ ना कुछ कवर करवा रही हूँ। तो जैसे ही हमारी सोशियोलॉजी खत्म होगी तो मेरी कोशिश रहेगी कि या तो मैं इसमें जो वाटर मैनेजमेंट है, डिजास्टर मैनेजमेंट है, ये सब टॉपिक कवर करवा लूँ, या फिर मैं कोई और टॉपिक आपके लिए लेके आऊँ। ठीक है, तो एक बजे मेरी इंडियन पॉलिटी की क्लास होती है जहाँ आप सभी अभी आए हैं। तीन बजे हम लोग एंशिएंट हिस्ट्री को कवर करते हैं और रात में नौ बजे हम टॉपिक वाइज एमसीक्यूज को सॉल्व करते हैं। तो बने रहिएगा कायम, ठीक है। तो क्लास में साथ में बने रहिएगा, क्योंकि काफ़ी चीज़ें हिस्ट्री में मैं आपको जैनिज्म पढ़ाऊंगी, तो जैनिज्म के जितने सिद्धांत हैं, मेरी ये गारंटी कि आप जितने भी प्रीवियस के कॉलेज क्वेश्चन उठाएंगे आपके वो मैक्सिमम क्वेश्चन के आंसर आपको मेरी पीडीएफ में अवेलेबल हो जाएंगे। आप अगर एक बार खुद देख लीजिए, आपको सारे टॉपिक्स वहाँ डीपली कवर्ड रहेंगे। ठीक है, तो बात करें तो ऑलरेडी मैंने आपको ये पढ़ा दिया, ये हमारा पूरा कवर हो गया, ये कवर हो गया, और ये ट्यूसडे तक हमारा ये जो है थ्योरीज ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, जिसमें steps and area of control, unity of command, first सोपान, ये सब जो है हमारा पूरा <coughs> सॉरी सॉरी गाइस।
ठीक है, तो ये हमें प्रशासन और प्रबंधन जो है वो कंप्लीट कर लिया। अवधारणा भी है जो भी हमारा पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो शक्ति सत्ता प्राधिकारी, उत्तरदायित्व और प्रत्योजन जो है वो हमने कवर कर लिया। साथ ही संगठन के सिद्धांत, फर्स्ट सोपान हमारा हो गया, नियंत्रण का क्षेत्र हो गया, आदेश की एकता हो गई। बाकी जो मैं कुछ आपको तीन दिन टॉपिक्स पढ़ाऊंगी ये हमारे सिलेबस में नहीं दिया है, लेकिन संगठन के सिद्धांत में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, इसलिए मैं आपको ये चीज़ पढ़ाने वाली हूँ। तो तीन दिन बने रहिएगा। उसके बाद हम आएंगे लोक प्रशासन के नवीन आयाम, परिवर्तन का प्रबंधन और विकास प्रशासन, ये तीनों चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। इसके साथ हम लोग एक, एक और तुलनात्मक प्रबंधन जो है, प्रशासन जो है उसे भी कवर करेंगे। और मैक्स टू मैक्स बाई इक्कीस बाई तेईस तक हमारा ये जो हो जाएगा फिफ्थ यूनिट कंप्लीट हो जाएगा। उसके साथ हम लोग बाकी चीज़ें भी कवर कर लेंगे। क्लियर? अरे यहाँ सबको सब कुछ क्लियर होगा तो स्टार्ट करें। तो आज हम पढ़ने वाले केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण। केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण क्यों जरूरी है? क्योंकि हमने आपने देखा होगा हम लोग के जो पॉलिटिकल हमने पहले पोर्शन पढ़ा है तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन, चौहत्तरवां संविधान संशोधन, सब इसी की देन है विकेंद्रीकरण की। तो विकेंद्रीकरण क्या है और क्यों हमारी सरकार विकेंद्रीकरण पे इतना फोकस करती है, इन सब चीज़ों को हम डिटेल में देखेंगे कि विकेंद्रीकरण क्यों, किस लिए किस लिए सरकार इतना फोकस करे विकेंद्रीकरण के। तो केंद्रीकरण के और विकेंद्रीकरण के क्या लाभ है, क्या दोष है, उन्हें देखेंगे, ये होता क्या है और इससे किसको क्या फायदे हैं, ये सब चीज़ें आज हम डिटेल में देखेंगे। और केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण को के बारे में किस स्कॉलर ने, किस विद्वान ने क्या कथन प्रस्तुत किया है, तो इन सब चीज़ों को आज हम डिटेल में डिस्कस कर लेंगे। तो इससे हमारा केंद्रीकरण विकेंद्रीकरण सब कुछ बिल्कुल डिटेल में कवर हो जाएगा। ठीक है, तो अगर केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण के अर्थ की मैं बात करूं तो केंद्रीकरण एवं विकेंद्रीकरण संगठन के सिद्धांत की एक महत्वपूर्ण अवधारणा है, क्योंकि किसी भी संगठन का किस तरह का वर्किंग है वहाँ, तो वो डिफाइन करे कि वहाँ केंद्रीकरण ज़्यादा है या विकेंद्रीकरण ज़्यादा है। कि केंद्रीकरण होगा तो फंक्शनिंग जो होगी, स्ट्रक्चर जो होगा, संरचना जो होगी वो अलग होगी। वहीं संगठन में अगर विकेंद्रीकरण होगा तो उसकी संरचना अलग होगी, उसके लिए अलग रूल्स होंगे, उसके लिए अलग रेगुलेशंस होंगे। तो हर चीज़ जो होती है वो अलग अलग होती है। तो केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण में क्या अंतर है, इन सब चीज़ों को हम डिटेल में आज बात कर लेंगे। क्लियर हुआ यहाँ तक? तो केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण के संगठन के सिद्धांत में एक महत्वपूर्ण अवधारणा है, तो वही अवधारणा से आज हम परिचित होंगे। क्लियर? तो 21वीं सदी में किसी भी सरकार के समक्ष यह चुनौती विद्यमान है कि वह केंद्रीकरण को बढ़ावा दे या विकेंद्रीकरण को, क्योंकि यह निर्धारित करता है। क्योंकि जो हमारा होता है सरकार जो है वो केंद्रीकरण को देगी या विकेंद्रीकरण को, इसे सरकार ये निर्धारित करती है वो किस तरह से कार्य करेगी। जैसे कि हमारे देश में जब हमारा तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन नहीं आया था, अगर मैं भारत की बात करूं तो केंद्रीकरण की तरफ ज़्यादा झुकाव था।
लेकिन तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन आने के बाद हमारी बलवंत राय मेहता कमेटी हो गई, अशोक मेहता कमेटी हो गई, सारी कमेटी ने क्या विकेंद्रीकरण के बारे में बात करी। तो विकेंद्रीकरण जो है वहाँ आया सामने अस्तित्व में, जिसके हमने ऑलरेडी तीन तीन छः छः क्लास छः सात क्लासेस मैंने ली हैं केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण, तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन की, तो वो देखा। तो जो तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन होता है वो केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण को ही कि मैं जो इससे पहले केंद्रीकरण पे जो हमारा बहुत ज़्यादा फोकस था सरकार का, वो अब कहाँ कन्वर्ट हो गया, अब कहाँ हो गया, अब वो विकेंद्रीकरण के सामने आ गया। तो तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन हमारा विकेंद्रीकरण को क्या है। MPPSC में एक बार एक क्वेश्चन आया था, तो तिहत्तरवां जो संविधान संशोधन है वो किस चीज़ को प्रतिपादित करता है, केंद्रीकरण को, विकेंद्रीकरण को। तो वहाँ आना था डेमोक्रेटिक लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण को हमारा तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन सुनिश्चित करता है, निर्धारित करता है। क्लियर। तो अब अब केंद्रीकरण या विकेंद्रीकरण है दोनों में, अभी मैं दोनों के फोकस की बात कर रही हूँ। तो अब उसमें अगर मान लीजिए आपका केंद्रीकरण या विकेंद्रीकरण है तो उसमें निर्णय लेने की शक्ति क्या होगी? भाई केंद्रीकरण होगा तो जो हाई अथॉरिटी होगी वो निर्णय लेगी। <coughs> सॉरी, लेकिन अगर विकेंद्रीकरण होगा तो क्या होगा, जो प्रत्योजन होता है कार्यों का, शक्तियों का, सत्ता का, वो डेलीगेट होता है, प्रत्योजन होता है नीचे वाले स्तर के दूसरे कर्मचारियों को, हमारे जो हमारे वहाँ कहते हैं कर्मचारी बोलते हैं, मैनेजर्स होते हैं, तो उनका विकेंद्रीकरण होता है। तो विकेंद्रीकरण किस तरह से होता है, विकेंद्रीकरण के क्या फायदे हैं और कितनी अथॉरिटी वो दे रहे हैं, इन सब चीज़ों को डिफाइन करता है हमारा केंद्रीकरण या विकेंद्रीकरण। तो विकेंद्रीकरण क्या, केंद्रीकरण क्या होता है, किस पे, कि केंद्रीकरण में जो शक्ति होती है, जो प्रभुता होती है, वो उस पर बल देता है। और जो हायर अथॉरिटी होती है, जो हमारी हाई अथॉरिटी होती है, जो हमारा उच्च स्तर होता है किसी भी संगठन का, वो ज़्यादा पावरफुल देखा जाता है। वहीं पर अगर मैं विकेंद्रीकरण की बात करूँ तो प्रतिस्पर्धा, आत्मनिर्णय और सहभागिता पर अधिक बल दिया जाता है। जैसे कि हमारा तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन आया, तो तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन से क्या हुआ कि हमारे शहरी और हमारे जो ग्रामीण क्षेत्र उसमें चुनाव हुए, जन, तो वो किसके बेसिस पे हुए, जनता के, हमारे लोकतांत्रिक देश है, लोकतंत्र के हिसाब से हुए चुनाव हुए। तो क्या होगा कि जनता की सहभागिता बढ़ी उसमें, ठीक है। साथ ही वो जो लोग चुन के आए उन्हें किसने, जनता ने चुना है, तो वो आत्मनिर्भर होकर अपना निर्णय ले सकते हैं, ठीक है। अब एक राज्य, एक जिले में अलग आ, सरकार है और दूसरे जिले में अलग, तो दोनों के बीच में प्रतिस्पर्धा की फीलिंग भी आएगी कि वो अगर डिस्ट्रिक्ट जो हमारा जिला है इतना अच्छा परफॉर्म कर रहा है, क्यों कर रहा है, वो भी उसे देखेगा और वो उससे अच्छी करने की कोशिश करेगा, और सरकार इसमें रिवॉर्ड देती तो वो और अच्छा होता है। तो ये सब चीज़ें देखने को मिलती हैं विकेंद्रीकरण में। तो आत्मनिर्भर होना, ये सब चीज़ें हमारे विकेंद्रीकरण में सहभाग, तो ये सब चीज़ें होना बहुत आवश्यक हो जाता है, ठीक है। अब बात करें तो ये केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण की, अब हम फोकस होकर बात करते हैं केंद्रीकरण की। तो केंद्रीकरण का क्या अर्थ होता है, ठीक है। तो केंद्रीकरण क्या होता है, किसी संगठन का वह सिद्धांत है जिसमें अधिकारों एवं शक्तियों का संगठन के उच्च स्तर पर केंद्रित होता है। तो क्या होता है, अधिकार और जो शक्तियां होती है उस संगठन के उच्च स्तर पर सेंट्रलाइज्ड या केंद्रित होता है। और जब उच्च स्तर पर केंद्रित होगा तो सारा निर्णय कौन ले रहा है, उच्च स्तर वाले। तो कई बार क्या होता है कि जो ग्राउंड रियलिटी से वो लोग नहीं जानते और वो निर्णय अपना उसी हिसाब से होते, तो उससे क्या होता है कि अगर ऐसा कुछ होगा तो उन्हें ग्राउंड जो ज़मीनी स्तर पे क्या होता है वो समझ में नहीं आएगा, और समझ में नहीं आएगा तो क्या होगा कि सारे निर्णय वो लेगा तो शक्तियाँ भी ज़्यादा होंगी, शक्तियाँ होंगी तो हो सकता है कार्यों में जितने अच्छे से नियोजन करके वो कार्य को कर सकते हैं, जितना कुशलतापूर्वक वो कर सकते हैं उतनी कुशलतापूर्वक उनका कार्य ना हो। अगर कुशलतापूर्वक कार्य नहीं होगा तो क्या होगा, कार्य में एफिशिएंसी नहीं होगी तो क्या होगा, कार्य सही से नहीं होगा। तो हो सकता है जो उद्देश्य से वो जो शक्ति है, जो संगठन है, उसका उद्देश्य पूरा ना हो, ठीक है, क्लियर हुआ। अब ये केंद्रीकरण का है, उसका हाई लेवल ऑर्गेनाइजेशन, तो इसमें मैंने आपको फायदे नुकसान दोनों बता दिए। अर्थात जो अब हाई लेवल है तो क्या होगा, नीति निर्माण कौन करेगा, हाई अथॉरिटी, ठीक है। निर्णय कौन लेगा, हाई अथॉरिटी, ठीक है। उनका क्रियान्वयन कौन करवाएगा, हाई अथॉरिटी। उसके बाद नीतियों का मूल्यांकन, इवैल्यूएशन जो होगा वो कौन करेगा, हाई अथॉरिटी। और तो ये सब चीज़ें अगर उच्च स्तर का व्यक्ति करेगा तो ठीक है, वो सब करा, लेकिन ये सोचेगा हर चीज़ वो करेगा तो वो हो सकता है कुछ महत्वपूर्ण मुद्दे हो जिन्हें वो चूक जाए, क्योंकि सब काम करे तो भाई कोई काम तो मिस होगा, कहीं तो उसकी कुशलता कम होगी, और जहाँ कुशलता कम होगी हो सकता है वहाँ बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो, वहाँ उसकी कुशलता देखने को कम मिले, तो हो सकता है बहुत भारी एक संगठन को नुकसान उठाना पड़े। तो ये सब चीज़ें भी देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर हुआ, यहाँ तक क्लियर हुआ, ठीक है। उसके बाद कि जितना जितना क्या होगा, जितना जो संगठन होगी, संगठन के जो उच्च अधिकारी जितने जो निम्न स्तर पे डिसीजन निर्णय लेने को जितना कम करेंगे उतना ही ज्यादा केंद्रीय क्या होगा, संगठन का संरचना होगी, उतना ही वो केंद्रीकृत माना जाएगा। क्लियर हुआ ये? क्या डिसीजन मेकिंग अगर लोअर अथॉरिटीज पे कम होगा तो क्या होगा, तो हायर अथॉरिटीज पे ज्यादा है, और हायर अथॉरिटीज पे ज्यादा है, उच्च स्तर पे ज्यादा है, तो क्या होगा, का संगठन में उतना ही केंद्रीकृत संगठन उसे माना जाएगा।
अब केंद्रीकरण मुख्यतः किस चीज़ पर होता है? अधिकार पे, क्या क्या राइट्स हैं, कितनी शक्तियां आपको प्रदान की गई, क्या प्रभुता है, ठीक है, डोमिनेंस कितनी है, विवेकाधीन शक्तियां कितनी, तो जितनी कम होगी तो विवेकाधीन शक्तियां उच्च स्तर की ज़्यादा तो होंगी, क्योंकि हर शक्ति तो उनके हाथ में है, और हर शक्ति अगर उनके हाथ में होगी तो विवेकाधीन शक्तियां भी बढ़ेंगी, और जब वो इस पे विवेकाधीन शक्ति पे बढ़ेगा तो हो सकता है वो शक्तियों का अपने फायदे के लिए भी इस्तेमाल कर सके। तो ये नेगेटिव पॉइंट भी यहाँ देखने को मिलता है, ठीक है, ये क्लियर हुआ। तो यहाँ क्या होता है, केंद्रीकरण से केवल एक ही, बाकी और सारी चीजें भी आती हैं। अथॉरिटी ज्यादा तो होगी तो क्या होगा, अथॉरिटेरियन सरकार बनने के चांसेस बढ़ जाएंगे, जो कि हमारे कहाँ है, चाइना में देखने को मिलते हैं। और लोकतंत्र का जो होगा अस्तित्व उतना कम होता जाएगा। वहीं लोकतंत्र मजबूत होता है हमारा विकेंद्रीकरण से, जो हम लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण भी कहते हैं। हमारे देश में लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण है, संगठन के माध्यम में केवल विकेंद्रीकरण कहते हैं। क्लियर। अब संगठन में क्या होता है, रक्षा करना और प्रतिरक्षा करना, ये सब चीजें भी किसका काम होता है, उच्च स्तर का, कि जो हमारे संगठन है उसे भी बचाना और उसका की रक्षा भी करना, ठीक है। फिर किस तरह से हमें आर्थिक नियोजन करना है, ठीक है, और केंद्रीकरण से जो राष्ट्रीय एकता है वो और ज़्यादा मजबूत होती है, राष्ट्रीय एकीकरण और ज़्यादा मजबूत होता है। लेकिन कुछ नियम कानून ऐसे भी हो सकते हैं, जैसे कि हमारा भारत देश है, वहाँ हमारा विकेंद्रीकरण है, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण है, उसके बाद भी हम राष्ट्रीय एकीकरण पे बल देते हैं, और उसके बाद हमारा जो राष्ट्र है वो एक एकीकृत है, मतलब एक साथ है। क्यों? क्योंकि हम उस पर फोकस करते हैं। तो ये चीज़ देखने को यहाँ पर भी मिलती है। तो केंद्रीकरण में क्या होता है, इकोनॉमिक आर्थिक नियोजन होगा, राष्ट्रीयकरण के लिए आवश्यक है कि, किसी भी राज्य में, किसी भी देश में केंद्रीकरण करना। तो इसलिए हमारा जो देश है वो यूनिटरी भी है और फेडरल भी है। जहाँ उसे लगता है कि उसे एकात्मक बनना, वहाँ एकात्म हो जाता है, और जहाँ उसे लगता है कि वो संघात्मक बनना या यूनिटरी फेडरल बनना है, तो वहाँ हमारा जो पॉलिटी, हमारे देश की जो राज व्यवस्था है वो क्या हो जाती है, वो उतनी ही संघात्मक हो जाती है। तो आवश्यकता के अनुसार वो चेंज होती रहती है। तो यही तो हमारे देश की खूबसूरती और यही सिस्टम हमारे देश का बहुत खूबसूरत सिस्टम भी है। अब विद्वानों द्वारा, अब जो कुछ विद्वान हैं उनने केंद्रीकरण पे कुछ डेफिनेशन दी, ठीक है। अब क्या क्या परिभाषा दी है, तो बिलोवी जो है, जो बिलोवी जो है वो एक थिंकर्स हैं, वो एक विद्वान, उनने कहा है कि अत्याधिक केंद्रीकरण व्यवस्था में स्थायी इकाइयां केवल कार्यवाहक अभिकरणों के रूप में कार्य करती हैं, ठीक है। तो मान लीजिए जो जो कोई भी संगठन है वो केंद्रीकृत संगठन है, वहाँ केंद्रीकरण पे बहुत ज़्यादा फोकस दिया जाता है। तो ये कहा गया कि मान लीजिए वहाँ पर भी कोई जो जो हमारे कहते हैं स्थानीय इकाइयाँ या स्थानीय निकाय कार्य कर रहे हैं, तो क्या होता है, केवल वो कार्यवाहक, मतलब केवल उन्हें क्या, जैसे आप कहते हैं ना कि केयर टेकर एजेंसी से वहाँ वो कार्य करे, लेकिन सारा डिसीजन कौन ले रहा है, हमारी हाई अथॉरिटी। तो केवल एक कार्यवाहक अभिकरणों के रूप में वो कार्य करता है वहाँ, उससे ज़्यादा उसका कोई अधिकार नहीं होते हैं, ठीक है। वो खुद के अनुसार विवेकाधीन शक्ति से कुछ भी कार्य नहीं कर सकता है। जो भी कार्य करना उसकी जो अथॉरिटी है, जो पावर है, जो ऑर्डर है, जो कमांड है, जो ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, वो सब कहाँ से आ रहे हैं? वो आ रहे हैं हमारे हाई अथॉरिटी से, और उन्हें केवल वो सब फॉलो ही करना है, इसलिए उन्हें केवल कार्यवाहक अभिकरण माना गया है, ठीक है। और जो भी कार्य वहाँ करे जा रहे हैं सब कुछ किसके बिहाफ में किया जा रहा है? सब कुछ हमारे केंद्रीय कार्यालय के बिहाफ में किए जा रहे हैं, सब कुछ हमारे केंद्रीय कार्यालय के विभाग में किए जाते हैं, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हुआ। उसके बाद हेनरी फेयोल के अनुसार संगठन में अधीनस्थ की भूमिका को कम करने के लिए जो भी कदम उठाए जाते हैं वे सब केंद्रीकरण है। तो क्या होता है कि अब देखिए जो संगठन है उसमें एक दो व्यक्ति तो होंगे नहीं, जैसे मैंने आपको बताया संगठन होगा, एक हेड होगा, उसके अंदर कुछ स्टाफ काम करते होंगे, कहा था जो स्टाफ है और जो उसके नीचे स्तर पे काम करे उन्हें हम क्या बोलते हैं? उन्हें हम कहते हैं अधीनस्थ, सबॉर्डिनेट्स। और अगर हम सबॉर्डिनेट्स की बात करें तो जहाँ केंद्रीकरण होता है, हेनरी फेयोल के अनुसार जहाँ केंद्रीकरण होता है वहाँ जो जो अधीनस्थ होते हैं उनकी भूमिका बहुत कम हो जाती है। क्यों कम हो जाती है? क्योंकि जो हमारे जो अधीनस्थ होते हैं केवल और केवल जो उनको आदेश आ रहे हैं केवल उन आदेशों पे काम कर रहे हैं, तो वो खुद के तो कुछ कर नहीं रहे, साथ ही खुद की स्वाभाविक से कोई कार्य नहीं कर रहे, साथ ही ना किसी को कुछ चीज बोल रहे हैं कि हमें ऐसा करना चाहिए। तो मतलब आदान प्रदान जो है वो एक ही तरफ से, किसकी तरफ से? हमारी हायर अथॉरिटी की तरफ से। इसलिए जो अधीनस्थ होते हैं उनकी भूमिका कम हो जाती है जब भी केंद्रीकरण के अंतर्गत अगर वो आ जाता है तो। इसलिए हेनरी फेयोल कहते हैं संगठन में अधीनस्थ की भूमिका को कम करने के लिए जो भी कदम उठाए जाते हैं वो सब केंद्रीकरण कहते हैं। तो all the step that are taken to reduce the role of subordinates in the organisations are called या कवर्ड बाय CENTRALISATION. क्लियर हुआ यहाँ तक? आई होप किसी को कोई डाउट नहीं होगा, और होगा गाइस तो मुझे आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, या फिर आप लोग मुझे हाँ चाहे तो हमारे टेलीग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। यहाँ तक क्लियर हुआ? यहाँ तक किसी को कोई डाउट?
यहाँ तक क्लियर हुआ? तो अब आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद कोई और थिंक कराते हैं। अब उन्होंने उसी की अवधारणा में कुछ और बोला। पहले हेनरी फेयोल ने क्या बोला कि जब अधीनस्थ के आप जो भूमिका है उसे कम करते हैं तो मतलब वो सब केंद्रीकरण के अंतर्गत आता है। वहीं लुइस ए एलन क्या कहते हैं, Centralization means that most decision in terms of the work to be done are not taken by individuals who are working but are taken at the higher point of organization. तो केंद्रीकरण का आशय क्या है लुइस ए एलन के अनुसार कि किए जाने वाले कार्यों के संदर्भ में अधिकांश निर्णय उन व्यक्तियों द्वारा लिए जाते हैं जो कि कार्य कर रहे हैं परंतु संगठन के उच्चतम बिंदु पर लिए जाते हैं। तो क्या होता है केंद्रीकरण का मतलब क्या है कि अगर मान लीजिए आपको जो सरकार है, ठीक है, जो उच्च स्तर पे या कोई अथॉरिटी संगठन है उच्च स्तर पे कोई निर्णय ले रही, ठीक है, उच्च स्तर पर निर्णय ले रही तो काम क्या और काम कौन कर रहा है, नीचे अधीनस्थ लोग, लेकिन जो डिसीजन है वो कौन ले रही है, जो निर्णय है वो कौन ले रही है, हाई अथॉरिटी। और उस हाई जो इंडिविजुअल जो व्यक्ति वहाँ कार्य कर रहा है उसके अलावा उसको कैसे कार्य करे, इन सब चीज़ों को हटकर जो डिसीजन है वो जो ऊपर वाले उच्च स्तर पर ली जा रही है उन सबको उन्होंने केंद्रीकरण कहा है। कि जो व्यक्ति काम कर रहा है वो निर्णय ना लेके एक उच्च स्तर पे जो एक बैठी संगठन है, संगठन के उच्च स्तर पे जो जो व्यक्ति है, जो लोग बैठे हैं, वो जब कोई निर्णय लेते हैं तो उसे केंद्रीकरण के अंतर्गत माना जाता है, उसे केंद्रीकरण माना गया है। क्लियर। वहीं इसमें एल डी वाइट की बात करें तो एल डी वाइट भी कुछ बात कहते हैं, ठीक है। तो एल डी वाइट का क्या कहना है कि जब सरकार के निम्न तल से उच्च तल की ओर प्रशासनिक सत्ता के स्थानांतरण की प्रक्रिया को केंद्रीकरण कहा जाता है। तो सरकार का जो निम्न तल है, जो निम्न जो लोअर लेवल है, उसमें जो ठीक है, उससे उच्च तल की ओर प्रशासनिक सत्ताओं का स्थानांतरण की प्रक्रिया को केंद्रीकरण कहा जाता है, ठीक है। और जो विकेंद्रीकरण है वो इसकी ही विपरीत प्रक्रिया है। उन्होंने क्या कहा कि जो निम्न तल होते हैं वहां से जो अथॉरिटी होती है वो हाई लेवल पे जाती है, तो वहां क्या कहा जाता है, उसे कहते हैं हम स्थानांतरण जब होता है लो लोअर लेवल से हायर लेवल पे शक्तियों का, अथॉरिटी का, उसे कहते हैं हम केंद्रीकरण। कि जो नीचे का स्तर है वो डिसीजन लेके उसको अथॉरिटी किसको मिल रही है, हायर उसको, तो उसे कहते हैं केंद्रीकरण, ठीक है। और इसे हम कहते हैं केंद्रीकरण। और वही विकेंद्रीकरण की बात करें तो वो इसका ही विपरीत प्रक्रिया अगर होती है, जब अथॉरिटी उच्च स्तर से निम्न स्तर की तरफ आती है तो उसे हम विकेंद्रीकरण कहते हैं। क्या होगा, ये एक है, ये एक है, यह शक्ति, ये है हमारा लोअर लेवल निम्न स्तर और ये हाई।
तो ये होता है हमारा उच्च स्तर। जब निम्न स्तर और उच्च स्तर की बात करते हैं, जो सत्ता होती है, ये क्या है? ये है सत्ता। जब सत्ता नीचे से ऊपर की तरफ जाती है तो उसे कहते हैं हम क्या कहेंगे इसे हम? केंद्रीकरण, ठीक है। और सत्ता जब ऊपर से नीचे की तरफ जाती है तो उसे हम कहते हैं विकेंद्रीकरण या फिर DECENTRALIZATION, या फिर इधर कहेंगे इसे SAMVIDA। क्लियर हुआ? तो केंद्रीकरण का जो विपरीत प्रक्रिया होगी वो हमारे विकेंद्रीकरण में आएगा, ठीक है। आई होप यहाँ से सबको सब कुछ क्लियर होगा, केंद्रीकरण विकेंद्रीकरण। अब आगे बात करते हैं। अब केंद्रीकरण के गुणों के बारे में देखें कि भाई अलग अलग हमने डिफिनेशन देख ली, अब उसके गुण क्या होते हैं? तो कुछ गुण होते हैं, कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं जिसके कारण कुछ संगठन जो होते हैं वो केंद्रीकरण को अपनाते हैं, कुछ विकेंद्रीकरण को, और कुछ दोनों के मिक्सचर को। तो क्यों केंद्रीकरण को अपनाना और क्यों विकेंद्रीकरण को अपनाना, इन सब चीज़ों को अब हम डिटेल में, इन सब चीज़ों के बारे में अब हम बात करेंगे, ठीक है। तो क्यों केंद्रीकरण, क्यों विकेंद्रीकरण, इन सब चीज़ों को देखेंगे हम, ठीक है। क्लियर हुआ यहाँ तक? अब तो केंद्रीकरण का यह गुण है कि वह समस्त अधिकारों और शक्तियों को प्रभावी नियंत्रण स्थापित करता है, जिससे अधीनस्थ अधिकारी एवं कर्मचारी अपनी मनमानी नहीं कर पाते हैं। केंद्रीकरण क्या होता है कि जो ये गुण होता है वो किसके पास होता है? वो उच्च जो स्तर पे बैठे हैं, जो अधिकारी उनके पास होता है, जिनके पास सारे अधिकार होते हैं, सारी शक्तियां होती हैं, सारी सत्ता होती है। तो उन्होंने कहा है जिससे क्या होता है, जो अधीनस्थ अधिकारी होते हैं, जो नीचे स्तर पे, जो लोअर लेवल पे काम कर रहे हैं, उनके पास एवं कर्मचारियों के पास अपनी मनमानी नहीं कर पाते और उसकी शक्तियां नहीं होती हैं। ये एक फायदा होता है केंद्रीकरण का। लेकिन एक नुकसान भी है कि उच्च स्तर के जो लोग हैं वो क्या करेंगे, वो अपनी, वो तो अपनी कर सकते हैं ना, वो तो अपनी मनमानी कर सकते हैं। तो ये उसका एक हो जाएगा डीमेरिट भी। क्लियर क्लियर हुआ यहाँ तक? ठीक है।
अब उसके बाद बात करते हैं अगले पॉइंट की। केंद्रीकरण की प्रक्रिया से प्रशासनिक ढांचा में एकरूपता आती है। अब क्या होता है, जो हमारा आदेश देने की जो एकता है वो देखने को मिलती है। अब क्यों देखने को मिलती है कि जो आदेश की एकता होती है कि ऊपर से ही एक व्यक्ति आदेश दे रहा है और उन सबको फॉलो करना, किसी को अपना दिमाग नहीं लगाना, केवल जो आदेश हमारे पास ऊपर से रिसीव हो रहा है हमें केवल उस आदेश की पूर्ति करनी है, तो वो क्या कहलाएगा, तो वो कहलाएगा ना विकेंद्रीकरण। तो वो होगा सॉरी केंद्रीकरण। तो क्या होगा कि आज जो होता है यूनिफॉर्मिटी, मतलब प्रशासनिक एकरूपता आती है केंद्रीकरण से। क्लियर हुआ कि जो यूनिफॉर्मिटी, जो ढांचा होगा, प्रशासनिक जो स्ट्रक्चर होगा, जो ढांचा होगा वो भी सेम होगा पूरे संगठन में। जैसे कि अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया जो गवर्नमेंट है उसमें केंद्र में अलग है, राज्य में एक अलग है, क्योंकि राज्य में हमारे स्थानीय निकाय भी आते हैं, तो ढांचा जो जाता है वो थोड़ा सा अलग हो जाता है। कहीं तीन कहीं तीन त्रिस्तरीय हमारे पंचायती राज है, कहीं दो स्तरीय पंचायती राज है, कहीं चार स्तरीय पंचायती राज है। तो इससे क्या हुआ, प्रशासनिक जो संरचना है वो बदल गई हमारे यहाँ, ठीक है। लेकिन जब केंद्रीकरण होता है तो प्रशासनिक जो ढांचा होता है वो हर स्तर पे, हर लेवल पे समान होता है, तो उनमें एक रूपता देखने को मिलती है। क्लियर, यहाँ तक क्लियर हुआ। उसके बाद केंद्रीकरण में से मितव्ययता को बढ़ावा मिलता है, क्योंकि प्रशासनिक संगठन में अधिकारियों एवं कर्मचारियों की संख्या कम होती है। ठीक है, तो क्या होता है, सारे जो निर्णय है वो कौन ले रहा है, सारे निर्णय हमारे कौन ले रहा है, सारे निर्णय हमारे जो उच्च स्तर पर बैठे हैं, तो जो नीचे जो ऑफिसर्स होंगे, अब जब उन्हें निर्णय ही सब लोग बोले तो बहुत कम की आवश्यकता होगी कि भाई अभी तक अगर हर स्तर पे एक एक व्यक्ति होगा तो एक निर्णय लेने के लिए एक माने तो जो ऑफिसर्स होते हैं, जो अधिकारी होते हैं, उनकी जो संख्या होती है वो बढ़ जाएगी। लेकिन अगर मैं केंद्रीकरण की बात करूं और इसकी बात करूं तो केंद्रीकरण में क्या होगा कि कम लोगों की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि सारे डिसीजन तो ऊपर वाले ले रहे हैं, केवल नीचे वालों को तो केवल उन्हें फॉलो करना ना, बिना अपना दिमाग लगाए, ठीक है। तो यहाँ क्या होती है, स्टाफ की, ऑफिसर्स की, अधिकारियों की जो संख्या है वो भी कम देखने को मिलती है, ठीक है। अब अब मान लीजिए कभी कोई आपातकालीन स्थिति आ गई, परिस्थिति आ गई, इमरजेंसी सिचुएशन आ गई, तो कभी भी केंद्रीकरण जहाँ होता है ना वहां उससे उभरना आसान होता है, ठीक है। या फिर संगठन को उसका सामना आसान, क्योंकि कुछ लोग जो होते हैं मुट्ठी भर लोग जो निर्णय लेते हैं, तो किसी भी संगठन से उभरना थोड़ा सा आसान होता है, तो संगठन का सामना करना भी थोड़ा सा आसान लगने लगता है जहाँ हम केंद्रीकरण की बात करते हैं। तो केंद्रीकरण किसी भी आपातकालीन परिस्थिति में उस संकट का सामना करने में आसानी हो जाती है केंद्रीकरण के साथ। साथ ही इसके माध्यम से कोई योजना लानी हो या कोई प्रस्ताव लाना तो उसकी जो गोपनीयता बनाए रखना है वो भी मेंटेन होती है कि भाई अगर चार लोग हैं, अगर विकेंद्रीकरण होगा तो क्या होगा, अलग अलग स्तर पे लोगों को बताना पड़ेगा, तो उससे क्या होती है जो गोपनीयता है वो इतने अच्छे से निभाई नहीं जाती। लेकिन केंद्रीकरण होगा तो कुछ लोगों के हाथ में सब कुछ है, कुछ लोग ही उस चीज़ के बारे में जानेंगे, तो क्या होगा, गोपनीय बना गोपनीयता बनाए रखे जाने में ये लोग जो होते हैं वो थोड़े सफल साबित या सफल होते हैं। ठीक है, फिर केंद्रीकरण के माध्यम से बेहतर संचार एवं समन्वय स्थापित करना सरल हो जाता है। क्या होता है, कोऑर्डिनेशन, क्योंकि हर व्यक्ति का अपना काम निर्धारित है, सबको काम दे दिया तो एक समन्वय स्थापित करना भी आसान हो जाता है। साथ ही कम्युनिकेशन जो होता है उसे पता है कि अगर कोई काम उसने किसी को दिया है तो उसी से उसे कम्युनिकेट करना, उसी को बताना है, तो वो उसके लिए आसान संचार और क्या होता है समन्वय स्थापित करना बहुत सरल हो जाता है जब हम केंद्रीकरण की बात करते हैं। तो केंद्रीकरण की प्रक्रिया से नागरिक सेवाएं जो होती हैं वो आसानी से प्राप्त होती हैं। ठीक है, तो केंद्रीकरण से नागरिक सेवाएं आसानी से प्राप्त होती हैं। साथ ही सभी प्रशासनिक प्रक्रिया सुविधाजनक होती हैं और जितनी भी प्रशासनिक प्रक्रिया होती है सब सुविधा सुविधा के अकॉर्डिंग होती है कि जो जो जरूरत होगी क्या होगा कि एक ही व्यक्ति पे होगा। अगर दस लोगों से नागरिकों को अगर सेवाएं लेने के लिए, जैसे हमने सिंगल विंडो क्लियरेंस की बात करी तो ईजी हो जाता है ना। तो वैसे अगर व्यक्ति को एक ही व्यक्ति के पास जाना सब काम के लिए तो वो आसानी होगी, लेकिन हर छोटे छोटे काम के लिए अगर डिवीजन हो जाए काम का, ठीक है, और हर चीज़ के लिए अलग अलग व्यक्ति के पास जाना तो कंफ्यूजन हो जाएगा, ओवरलैपिंग हो जाएगी। लेकिन CENTRALISATION होगा तो हर एक ही व्यक्ति को सारे काम करने हैं, और जब एक ही व्यक्ति को सारे काम करने हैं तो जो सिटीजन सर्विस होती है वो और ज़्यादा आसान है, नागरिकों की जो सेवाएं होती हैं वो और ज़्यादा आसान हो जाती हैं। और ये जो होता है जो प्रशासनिक प्रक्रिया है वो भी आसान देखने को मिलती है, मतलब एक के बाद आपको दूसरे के पास नहीं जाना है, एक ही व्यक्ति जो करके देगा वही फाइनल होगा। ऐसे में क्या होता है, दस ऑफिस होते हैं, दस लेवल होते हैं, तो आपको दस लोगों के पास जाके साइन करवाना पड़ता है, तो ये चीज़ देखने को मिलती है। क्लियर। उसके बाद केंद्रीकरण में राष्ट्रीय हित को सर्वोच्च प्राथमिकता दी जाती है, क्योंकि वह यह रक्षा एवं प्रतिरक्षा को और राष्ट्र की एकता और अखंडता को बनाए रखने के लिए आवश्यक है। इसलिए हम आपको याद होगा हमारा देश जो है वो वो कहीं कहीं एकात्मक भी और कहीं कहीं संघात्मक भी। क्यों है? क्योंकि जब बात आती है राष्ट्रीय हित की तो हमारी जो सरकार होती है वो एकात्म फीचर्स अपना लेती है, ठीक है। वहीं जहाँ बात आती है लोकतंत्र की तो वहाँ संघात्मक वो अपना लेती है। तो प्रियोरिटी के हिसाब से कि जिस चीज़ की प्राथमिकता है, जिस चीज़ की आवश्यकता है, उसके हिसाब से हमारा देश जो होता है वो मोल्ड हो जाता है कि आपातकालीन परिस्थिति आई तो एकात्म हो गई, नॉर्मल स्थिति में संघात्मक होती है। तो ये सब चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। तो केंद्रीकरण जो होता है वो राष्ट्रीय एक हित का सर्वोच्च प्राथमिकता उसे दी जाती है और रक्षा और प्रतिरक्षा भी की जाती है और राष्ट्र की एकता और अखंडता बनाए रखने के लिए वो आवश्यक भी होता है। इसलिए हमारा एकात्म मतलब संघात्मक ढांचा के साथ साथ एकात्म ढांचे को भी अपनाया गया है। क्लियर हुआ यहाँ तक?
यहाँ तक किसी को कोई डाउट है? किसी को कोई डाउट नहीं है ना? आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं इनके केंद्रीकरण के दोष की। तो आई होप गाइस सबको सबको समझ में आ गया होगा। अब केंद्रीकरण के अगर मैं दोष की बात करूँ तो वो निम्नलिखित है। कौन कौन से हैं? केंद्रीकरण में से किसी भी निर्णय से नीति निर्माण में गलती होने की संभावना अधिक होती है और साथ ही उनमें व्यापकता का अभाव भी हो सकता है। क्या होता है कि केंद्रीकरण अब एक व्यक्ति ने स्तर ऊपर से, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था जब मैंने डिफाइन करी थी दोनों को, केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण को, तो आपने एक चीज देखी होगी, जो केंद्रीकरण होता है, जो केंद्रीकरण होता है उसमें नीति निर्माण निर्णय कहाँ लेता है, उच्च स्तर पर लिया जाता है, राइट। जब वो उस उच्च स्तर पे, जब वो हाई लेवल पे डिसीजन लेंगे या पॉलिसी फॉर्मुलेशन लेंगे तो उन्हें जो ग्राउंड लेवल की रियलिटी से तो वो अवगत नहीं है, तो क्या होगा, गलती होने की संभावना भी बढ़ जाती है, ठीक है, तो अधिक होती है क्योंकि उसे यही नहीं पता ना ग्राउंड पे क्या स्थिति है। अगर मान लीजिए पूरे देश के लिए एक पॉलिसी बना ली जाए तो केरला में हमारी स्थिति अलग है, तमिलनाडु में अलग है, आंध्रा में अलग है, मध्य प्रदेश में अलग है और जम्मू कश्मीर में अलग है। तो पांचों जगह एक ही नीति को तो नहीं अपनाई जा सकती, हमें उन्हें मोल्ड करना पड़ता है किस जगह पे हमें लगानी, उसके लिए विकेंद्रीकरण की आवश्यकता होती है। वहीं केंद्रीकरण में क्या होता है कि नीति निर्माण हो गई और ऊपर जो स्तर के लोग हैं वही सब काम करें, क्रियान्वयन भी वही करवा रहे हैं, तो क्या होता है, गलती होने की संभावना बढ़ जाती है। उसमें क्या होता है, व्यापकता, वो व्यापक नहीं होता क्योंकि वहां जो चार लोग बैठे हैं उन्हें संकुचित वे में वो चीज को बनाया है, ठीक है, तो संकुचित होगी चीज तो उन्हें ज्यादा जो उसके, जैसे मैंने, जैसे हम लोगों ने पढ़ा है कि हर चीज के अलग अलग एस्पेक्ट्स होते हैं, तो जो होगा वो थोड़ी संकुचित होगी व्यापक होने के बजाय। तो जब <clears throat> व्यापक ही नहीं होगी तो कार्य करने में वो थोड़ी बहुत टामाटम हो सकती है, संकुचित हो सकती है, और व्यापक नहीं होगी तो ज़्यादा एस्पेक्ट को वो कवर नहीं कर पाएंगे। और किसी भी देश में, किसी भी संगठन में बहुत सारे एस्पेक्ट होते हैं, अगर एक भी एस्पेक्ट छोड़ेगा तो क्या होगा, उससे जो लक्ष्य होंगे संगठन के उसकी प्राप्ति में हमें मुसीबत या परेशानी उठानी पड़ेगी। क्लियर? अब केंद्रीकरण से क्या होता है, क्या आपको ये पता होगा कि केंद्रीकरण में क्या होता है। मुझे कोई डिसीजन लेना हो, मेरे ऊपर चार हायरार्की है, जो हमने हायरार्की ऑलरेडी पढ़ चुके, परसों पर आपको पढ़ा चुकी हूँ मैं। तो चार स्तर ऊपर कोई व्यक्ति है, ठीक है, तो मुझे क्या करना होगा, पहले मेरे ऊपर वाले को मैं बताऊंगी, फिर उसके ऊपर वाले को, फिर वो उसके, और फिर वो वहां पहुंचेगा जहां उसे पहुंचाना है। तो क्या होगा, किसी भी कार्य को करने में समय ज़्यादा लगेगा, ठीक है, किसी व्यक्ति को कार्य करने में समय, तो कार्य करने में विलंब आएगा, देरी होगी, तो हो सकता है उस देरी का बहुत ही बड़ा खामियाजा भी भुगतना पड़े, ठीक है। और जो जो नीतियां हैं जिनका क्रियान्वयन करना है, हो सकता है वो भी उचित, उनका जो क्रियान्वयन है वो उचित तरीके से ना हो पाए, तो हो सकता है जिस उद्देश्य की पूर्ति के लिए वो कार्य कर रहे हैं वो पूर्ण ही ना हो पाए। क्लियर? फिर केंद्रीकरण का सिद्धांत जो था वो इक्कीसवीं सदी में अप्रासंगिक होता जा रहा था। अब केंद्रीकरण, जैसे हमारे पहले मोनार्की थी, राजा महाराजा राज करते थे, फिर ईस्ट इंडिया कंपनी, तो क्या हुआ, केंद्रीकरण बहुत ज्यादा था। लेकिन इक्कीसवीं सदी आती है तो आपको पता होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 आया, भारत सरकार अधिनियम 1919, भारत सरकार अधिनियम 1935, फिर हमारा भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947, जो फिर इंडियन काउंसिल एक्ट या ठीक है 1909, ये सब आया। तो क्या हुआ, ये केंद्रीकरण को कम करके विकेंद्रीकरण पे ज्यादा फोकस करने लगे। तो इससे क्या हुआ, ये बढ़ने लगा, जो कि केंद्रीकरण से क्या होता है, जो हमारे लोकतांत्रिक मूल है, केंद्रीकरण उन लोकतांत्रिक मूल्यों को कम करते। लेकिन हमारे देश में क्या हुआ कि जैसे उन्नीसवीं सदी आती आती गई तो जो केंद्रीकरण का सिद्धांत था वो कमजोर होता गया और साथ ही ये कम रिलेवेंट भी बचा, मतलब कम इसकी प्रासंगिकता बची, तो ये अप्रासंगिक होता चला गया समय के साथ। इसी इसके संगठन ही संग, इसके साथ ही संगठन के कार्य में जटिलता बढ़ती जा रही है। और साथ ही क्या हुआ कि केंद्रीकरण होगा तो अब क्या होगा, अब अब कार्य जो होंगे, देखिए अब जब हमारा लोकतांत्रिक सरकार धीरे धीरे बनने लगी थी उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद हम लोकतांत्रिक हो गए, लेकिन धीरे धीरे बनने लगी तो कार्य में जटिलता भी आने लगी। तो वो सब चीज़ों भी क्या होता है, जो जो कार्य होते हैं किसी भी संगठन के उसे वो बढ़ा देता है। ठीक है, अब अगर चीज़ें केंद्रीकरण होगा तो क्या होगा, अगर केंद्रीकरण की प्रक्रिया प्रशासन में रही तो फ्लेक्सिबिलिटी या लचीलेपन का अभाव या लैक ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी देखने को मिलती है, जिसके कारण क्या होगा, लचीलापन कम होगा तो लाल फीताशाही जो रेड टेपिज्म है जिसमें काम को डिले करते हैं, कम करते हैं, उन सब चीज़ों को बढ़ावा मिल जाएगा। ठीक है, क्योंकि केंद्रीकरण में जो सारी शक्तियां वो एक व्यक्ति या एक जगह पे एकत्रित होती हैं, जिससे क्या होता है कि जो बेनिफिट हमारे देश के नागरिक या सिटीजन्स को मिलना चाहिए था, स्थानीय स्तर पर नागरिकों को जो कुछ लाभ उठाना चाहिए था वो संगठन से नहीं मिल पाता है, और नहीं मिल पाएगा तो क्या होगा, जनता में आक्रोश आएगा। ठीक है, और हो सकता है जनता इसके अगेंस्ट आवाज भी उठाने लगे। यहाँ तक क्लियर हुआ तो यहाँ हमारा केंद्रीकरण खत्म होता है। अब हम बात करेंगे कि विकेंद्रीकरण क्या होता है। ठीक है।
ठीक है, अब बात करते हैं हम विकेंद्रीकरण की। ठीक है, तो विकेंद्रीकरण में संगठन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और इक्कीसवीं सदी आते आते केंद्रीकरण से जो झुकाव था वो कहाँ बढ़ गया, विकेंद्रीकरण के टुवर्ड बढ़ गया। तो इसमें क्या होता है, जिस तरह से हम केंद्रीकरण में देते थे कि जो नीति निर्माण है वो एक उच्च स्तर पर होता था, लेकिन वहीं और जो निर्णय जो निर्णय लेने की क्षमता थी वो केवल उच्च स्तर के अधिकारियों के पास थी, लेकिन विकेंद्रीकरण आते आते जो नीति का निर्माण था वो हर स्तर पर लेने होने लगा। तो कई स्तर होने लगे और साथ ही निर्णय लेना भी कई स्तर पर होने लगा। तो इससे क्या हुआ, शक्तियों का विकेंद्रीकरण या सत्ता का विकेंद्रीकरण हो गया। तो वही चीज होता है कि अगर आपको जनता की भागीदारी बढ़ाना है और हमारे यहाँ स्थानीय स्वायत्तता निकायों को स्वायत्तता प्रदान को बढ़ावा देना है, तो वहाँ आवश्यकता होती है किसी भी संगठन में विकेंद्रीकरण की, जहाँ शक्ति एक के हाथ में नहीं बल्कि अलग अलग स्तरों में और निर्णय लेने की शक्ति अलग अलग स्तर को दी जाती है, ताकि वो अपने हिसाब से विवेकाहीन और जो सिचुएशन होती है, सर्कमस्टेंसेस होते हैं, उसके अकॉर्डिंग वो क्या कर सके, वो विके मतलब जो हो वो निर्णय ले सके। ठीक है, अर्थात विकेंद्रीकरण वह प्रक्रिया है जिससे अधिकारियां अधिकारों एवं शक्तियों का हस्तांतरण उच्च स्तर से निम्न स्तर की ओर किया जाता है। तो यहाँ क्या, जैसे मैं आपको बताया केंद्रीकरण क्या था, जब सत्ता नीचे से ऊपर आती है, मतलब ऊपर वाले पे ज़्यादा सत्ता होती है तो वो होता है हमारा केंद्रीकरण। वही सत्ता जब ऊपर से उच्च स्तर से नीचे नीचे निम्न स्तर पे आती है तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं विकेंद्रीकरण। तो विकेंद्रीकरण क्या है, सॉरी गाइस, तो विकेंद्रीकरण वह प्रक्रिया है जिससे कि अधिकार और शक्तियों का जो हस्तांतरण होता है वो उच्च स्तर से निम्न स्तर की ओर होता है, जहां वो लोगों के मतलब जो इस निम्न स्तर वहां के जो लोग हैं उनसे भागीदारी ज्यादा होती है निर्णय लेने में, नीति निर्माण करने में, उनका क्रियान्वयन करने में और उनका मूल्यांकन करने में अधिक से अधिक लोगों की सहभागिता सुनिश्चित होती है। किसमें, हमारे विकेंद्रीकरण में। तो विकेंद्रीकरण आत्मनिर्णय, सहभागिता और स्पर्धा इत्यादि के मूल्यों पर बल देता है, जो हमने स्टार्टिंग में ऑलरेडी देखा था। वहीं भारत में विकेंद्रीकरण को अपनाया गया है, जिसका आदर्श उदाहरण पंचायती राज स्थापना है। तो आपको पता होगा हमारा पंचायती राज स्थापना जो मैंने बार बार स्टार्टिंग से बोली हूँ, तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन क्या है, एक विकेंद्रीकरण का एक आदर्श आदर्श उदाहरण है, क्योंकि उसके द्वारा हम लोगों ने विकेंद्रीकरण किया और अपना जो सत्ता थी सरकार ने वो स्थानीय निकायों को स्वतः रूप से दी, जो कि हम तिहत्तरवें संविधान संशोधन में पंचायती राज की बात करते हैं, जहाँ ग्रामीण पे हमारे ग्रामीण स्तर, जनपद और जिला स्तर पे अलग अलग वो होते हैं, गवर्नमेंट लोकल बॉडीज होती हैं जिनके चुनाव होते हैं जनता के द्वारा, और वो अपने प्रतिनिधि को चुनती हैं और वो उनके हिसाब से उनके हित में कार्य करता है। क्लियर। वहीं अगर हम चौहत्तरवें संविधान संशोधन की बात करें, उसमें क्या हुआ था, कि ये शक्तियाँ किसके पास थी हमारी, आ, क्या बोलते हैं, ये शक्तियाँ हमारी थी शहरी निकाय के पास, ताकि वो अपने निर्णय अपने अकॉर्डिंग ले सके। और निर्णय को अपने अकॉर्डिंग लेने का एक फ़ायदा ये होता है कि उन्हें ग्राउंड रियलिटीज ज़्यादा अच्छे से पता होती, जो कि उच्च स्तर में जो व्यक्ति बैठे उससे ज़्यादा। और जब उन्हें ग्राउंड रियलिटीज होगी तो वो उसी हिसाब से उसका इलाज भी करेंगे, निवारण भी करेंगे। कोई समस्या होगी तो उसका निवारण करेंगे और क्या चीज़ की आवश्यकता है उसकी भी वो उसके लिए भी जागृत होंगे। और जब उन्हें पता होगी कि लोगों को किस चीज़ की आवश्यकता है तो उससे क्या फ़ायदा होगा। जब आवश्यकता का पता होगा तभी तो उन्हें ये भी पता चलेगा कि ये हमें किस तरह से उन आवश्यकताओं को पूरा भी करना है। क्लियर? तो जो विकेंद्रीकरण जो विकेंद्रीकरण हुआ हमारा तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा, तो उसने हमारे जो भारतीय लोकतंत्र है उससे और मजबूती प्रदान की और जो जन भागीदारी है उसे और ज़्यादा सुनिश्चित किया। जितनी ज़्यादा जन भागीदारी उतनी ज़्यादा हमारा लोकतंत्र अच्छे से कार्य करेगा और उसी समय जो लोकतंत्र की अवधारणा है वो सही मायने में अस्तित्व में या प्रैक्टिकलिटी में हमें देखने को मिलेगी। ठीक है, अभी वर्तमान में हमारे चार प्रकार के विकेंद्रीकरण देखे जाते हैं, जो कि प्रशासनिक, ठीक है, कार्यात्मक, फंक्शनल, राजनीतिक और भौगोलिक। तो एडमिनिस्ट्रेटिव क्या होगा, जो हमारा पंचायती राज आया। भौगोलिक क्या होगा कि जैसे आपने देखा होगा कि कहीं कहीं ट्राइबल एरिया से तो हमारा पेसा एक्ट आया, तो भौगोलिक बेस पे होगा कि वहाँ ट्राइबल एरिया से थे तो उसके सर पे। पॉलिटिकल क्या होगा कि राजनीति के क्षेत्र में, और फिर फंक्शनल जो हमें कार्यात्मक कार्य करने होते हैं। तो जैसे कि हेनरी फेयोल ने केंद्रीकरण के बारे में कुछ बात की, वैसे ही उन्होंने, ठीक है, तो उन्होंने कुछ हमारे विकेंद्रीकरण के बारे में भी कहा है। अब हमारे हेनरी फेयोल जो है वो विकेंद्रीकरण के बारे में क्या कहते हैं कि जो अधीनस्थ वर्ग है, जो हमारी सबॉर्डिनेट क्लास है, उसकी भूमिका को, महत्व को बढ़ाने के लिए जो भी कदम उठाए जाते हैं वो कहते हैं विकेंद्रीकरण। तो जो भी कदम हम इसलिए उठाए कि जो हमारे सबॉर्डिनेट, जो हमारे अधीनस्थ अधिकारी हैं या अधीनस्थ वर्ग है, उनके महत्व को बढ़ाने के लिए कोई कार्य किया जा रहा है जिससे उनकी सत्ता भागीदारी ज्यादा हो, उसे हम कहते हैं विकेंद्रीकरण। क्लियर हुआ विकेंद्रीकरण किसे कहते हैं? और वहीं अगर मैं कुंतूज और ओडोनल की बात, मतलब कुंतूज और ओडोनल के शब्दों में कहूँ विकेंद्रीकरण, तो विकेंद्रीकरण जो होता है वो विकेंद्रीकरण जो प्रत्योजन होता है उसका प्राथमिक पहलू है। मैंने कहा था ना कि आपको अगर विकेंद्रीकरण करना तो आपको अथॉरिटी देनी पड़ेगी, और अथॉरिटी जब हम किसी अधीनस्थ को देते हैं तो उसे क्या कहते हैं, हमने पढ़ा था ना प्रत्योजन, डेलीगेशन। तो प्रत्योजन का एक प्राथमिक पहलू जो है वो आता है हमारा, नहीं विकेंद्रीकरण का प्रत्योजन जो है वो प्राथमिक पहलू है। ठीक है, जहाँ तथा जिस सीमा पर अधिकारों का प्रत्योजन नहीं होता वह केंद्रीकरण, और जहाँ अधिकारों का, और उन्होंने दोनों के बारे में कही, और जहाँ इन कार्यों का सत्ता का अधिकारों का प्रत्योजन नहीं होता है उन्हें हम केंद्रीकरण कहते हैं। जब प्रत्योजन हो जाता है वहां हम उसे विकेंद्रीकरण कहने लगते हैं।
क्लियर। अब हमारे विकेंद्रीकरण के भी कुछ गुण है, गुण है, जैसे कि कि अगर विकेंद्रीकरण हम लाते हैं तो क्या होता है, लचीलापन आ जाता है हमारे प्रशासन में, और जब लचीलापन प्राप्त होगा तो वो किसी भी लक्ष्य को पाने के लिए लक्ष्य की प्राप्ति के उद्देश्य मतलब उद्देश्य की पूर्ति हेतु किसी भी तरह से मोल्ड हो जाएगी, और जब उस हिसाब से वो कार्य करेगी जिससे हम लक्ष्य को सही ढंग से पा सकते हैं तो वो हमारे संगठन के उद्देश्य की पूर्ति में ज़्यादा अच्छे से कार्य करेगा। इसलिए विकेंद्रीकरण जो होता है उसमें लचीलापन पाया जाता है, जो कि हमारे प्रशासन के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक महसूस भी होता है और बहुत ज़्यादा पॉजिटिव वे में वो हमारे संगठन को क्या करता है, इम्पैक्ट उस पर डालता है। वहीं <coughs> सॉरी गाइस, वहीं विकेंद्रीकरण की बात करूं मैं तो अगर तो विकेंद्रीकरण की जो प्रक्रिया है उससे संगठन के कार्यों में विलंब नहीं होता है, ठीक है। क्योंकि मान लीजिए कभी एकदम से जरूरत हो, मैंने आपको नायक मूवी का एग्जाम्पल दिया था ना दो तीन दिन पहले डेलीगेशन में, प्रत्योजन जब मैं आपको पढ़ा रही थी, तो क्या होता है कि आप जब अलग अलग हिरार्की पे डिसीजन लेने जाते हैं तो कार्य में क्या होता है, बढ़ जाता है, मतलब जो कार्य होते हैं हमारे उसमें समय विलंब होता है, तो हो सकता है कार्य का जो सही समय वो निकल जाए, हो सकता है कार्य जो भी फायदा पहुंचा रहा हो फिर वो संगठन के वो अहित हो जाए, कुछ हो जाए। इसलिए केंद्रीकरण से क्या होता है कि किसी भी कार्य में वो क्या होता है, उन्हें ये सत्ता होती है कि अगर वहाँ कुछ आवश्यकता हो, कुछ ऐसी परिस्थिति बने जहाँ आपका डिसीजन लेना अनिवार्य हो, तो ऐसी जगहों पे व्यक्ति डिसीजन ले सकता है। और जब वो ऐसी जगहों पे जो होता है डिसीजन ले सकता है तो क्या होता है, कार्यों में विलंब नहीं होता, पहली चीज़ तो ये। और नीतियों के क्रियान्वयन के लिए स्थानीय और क्षेत्रीय संगठनों की स्थापना की जाती है, इसलिए काम में विलंब ना हो और नीतियों के क्रियान्वयन के लिए यही स्थानीय निकाय जो निकाय होते हैं हम उसकी स्थापना करते हैं, ताकि क्या होगा, अगर हम उसकी स्थापना करेंगे तो क्या होगा, क्षेत्रीय संगठन भी उभर के आएंगे, जो सही मायने में जो नीति का क्रियान्वयन होगा वो सही से हो पाएगा, क्योंकि उन्हें पता होगा कि किस तरह से किस नीति को लगाना ताकि उसका उसको वो सही मायने में क्रियान्वित करवा के उसका लाभ नागरिकों नागरिकों तक या फिर जो लोग जो बेनिफिशियरी उन तक पहुंच सके। क्लियर। फिर तीसरी बात करते हैं, विकेंद्रीकृत शासन प्रशासन से कार्यों का हस्तांतरण हो जाता है, ट्रांसफर हो जाता है पावर, ठीक है, जिससे उच्च अधिकार पर कार्यों का दबाव कम होता है। अब क्या होता है कि अब विकेंद्रीकरण हुआ तो हो सकता है जो छोटे छोटे काम थे जो उच्च अधिकारी के लोग कर रहे थे, अब विकेंद्रीकरण के साथ वो अलग अलग लोग करने लगे, तो हो सकता है जो उच्च अधिकारी उनके पास दबाव कम होगा, तो जो महत्वपूर्ण विषय होंगे उस पर वो पर्टिकुलरली ध्यान दे पाएंगे।
सॉरी गाइस, तो क्या होगा, इससे जो काम होगा, जो भी किसी भी संगठन का काम होगा वो और भी आसान हो जाएगा और जो मुख्य मुद्दे होंगे जो कई बार केंद्रीकरण के समय छूट जाया करते हैं वो नहीं छूटेंगे। और वो अगर नहीं छूटेंगे तो क्या होगा कि जो संगठन है वो सही सही ढंग से कार्य कर पाएगी, लोगों की अपेक्षा पे खड़ी उतर पाएगी। तो इस तरह की चीजें भी देखने को मिलती हैं। वहीं विकेंद्रीकरण की जो प्रक्रिया है उससे संगठन के कार्यों में विलंब नहीं होता है। तो संगठन के कार्य होते हैं उसमें कोई भी विलंब नहीं होता है, ठीक है। और क्या होता है, क्योंकि नीतियों का क्रियान्वयन के लिए स्थानीय व क्षेत्रीय संगठनों का स्थापना की जाती है। विकेंद्रित प्रशासन से कार्य का हस्तांतरण हो जाता है, जिससे उच्च अधिकारियों पर कार्यों का दबाव कम होता है और वह महत्वपूर्ण विषयों पर अधिक ध्यान दे पाते हैं। इसलिए जो केंद्रीकरण है, जो केंद्रीकरण है सॉरी विकेंद्रीकरण है, वो हमारे लोकतंत्र, जो हमने वहां भी बोला था, तो सॉरी, जो हमारा लोकतंत्र, जो विकेंद्रीकरण है वो हमारे जो लोकतंत्र है उसे और ज़्यादा मजबूती प्रदान करता है। और इससे क्या होता है, अधिक से अधिक लोगों की जो होती है सहभागिता बढ़ जाती है। अब लोगों का पीपल पार्टिसिपेशन होगा तो लोगों की संतुष्टि भी होगी, वो सरकार में विश्वास भी करेगी, ये सोचे कि सरकार हमारे हित में काम कर रही है। तो कहीं पे भी कोई भी कार्य करना होगा ना तो जन भागीदारी होगी वो बढ़ जाएगी। और जन भागीदारी अगर बढ़ जाएगी, अगर जनता का विश्वास अगर हमारी सरकार पे हो जाएगा तो क्या होगा, सरकार भी सही मायने में काम कर पाएगी, साथ ही सरकार भी जनता के बारे में ज़्यादा सोच पाएगी। विकेंद्रीकरण से जो हमारे तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन है उससे क्या हुआ, यही तो हुआ ना कि जो हमारा लोकतंत्र है वो मजबूत हो गया। जो ग्रामीण क्षेत्र में जो लोग थे उन्हें अपनी उनकी समस्या तो उच्च स्तर के लोग वो सम, नहीं समझ पाते थे, लेकिन तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन आने के बाद हर स्तर पर चुनाव होने लगे, तो वहाँ के जो मूल निवासी वो क्या वो वहीं के वो लोग चुन के आने लगे, लोगों के मतलब जनता के प्रतिनिधित्व बन गए, तो जनता के हित के लिए वो काम करने लगे, तो जनता की भागीदारी भी बढ़ी कि उन्होंने वोट दिया जो कंपलसरी हो गया। साथ ही उनके अंदर अपनेपन की फीलिंग है कि जो सरकार है वो हमारे लिए काम कर रही है, तो हमारा फायदा नुकसान भी देखा उन्होंने कि किस तरह से मान लीजिए कोई मुसीबत है किसी गांव में तो उसे कैसे दूर कर सकता है, वो एक लोकल पर्सन ही जानता है। तो ये सब चीज़ें भी ज़्यादा हो जाती है। इससे क्या होता है, जो सहभागिता होती है हमारे जन की वो और ज़्यादा बढ़ जाती है। क्लियर, यहाँ तक क्लियर हुआ? क्लियर हुआ यहाँ तक?
तो अब बात करते हैं इसके कुछ विकेंद्रीकरण के दोषों की, ठीक है। अब विकेंद्रीकरण के कुछ दोषों की बात कर लेते हैं। तो विकेंद्रीकरण की जो प्रक्रिया है वो इस स्तर से निम्न स्तर पर प्रभावी नियंत्रण का अभाव देखने को मिलता है। अब क्या होगा, हर स्तर पे क्या हो रहा है, कंट्रोल कर रहा है। अगर हर स्तर पे कंट्रोल हो रहा है, इफेक्टिव कंट्रोल हो रहा है, ठीक है, तो उसका अभाव भी देखने को मिलता है, ठीक है। और अभाव देखने के साथ क्या होता है, जब अभाव कम होगा तो हो सकता है कार्य विमुख होकर कोई और काम में फोकस हो जाए, तो हो सकता है कई बार उद्देश्य की पूर्ति ऐसे भी ना हो पाए, क्योंकि नियंत्रण कम होगा हायर लेवल का, तो हो सकता है जो काम दो दिन में करवाना हो वो तीन दिन में हो रहा हो, हो सकता है कोई और समस्या भी आ गई हो, तो इस तरह की चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो क्या होता है, जो नियंत्रण होता है, नियंत्रण का क्षेत्र होता है वो कम हो जाता है, वो हर स्तर पर नियंत्रण नहीं कर पाते हैं। विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया से प्रशासन या संगठन से अधिक से अधिक लोगों को शामिल किया जाता है। तो विकेंद्रीकरण में क्या होता है, प्रक्रिया में प्रशासन से और जनता जो संगठन है उससे बहुत सारे लोग उसमें भागीदारी होते हैं, ठीक है। उससे क्या होता है, जब बहुत सारे लोग भागीदार होंगे, पहली चीज तो अलग अलग व्यक्ति की अलग अलग डिसीजन मेकिंग, तो उसमें भी विलंब हो सकता है। साथ ही जो प्रशासनिक व्यय है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो जो हमारे केंद्रीकरण में प्रशासनिक व्यय जो कम था, वो विकेंद्रीकरण में क्या होता है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है हमारा प्रशासनिक व्यय, और उसकी भारी वृद्धि देखने को भी मिलती है। क्लियर, ठीक है। अब लोगों की अधिकता होगी, अगर देखिए कम लोग होंगे तो कोऑर्डिनेशन इजी होता है। अगर पांच लोग हैं तो क्या होगा, कोऑर्डिनेशन इजी होगा, और कोऑर्डिनेशन इजी होगा तो काम करना आसान होगा। लेकिन वहीं अगर पंद्रह बीस पच्चीस पचास लोग हैं तो किससे आप क्या क्या पूछोगे, किससे आप क्या क्या बोलोगे, तो क्या क्या होता है कि कोऑर्डिनेशन जो समन्वय होता है वो समन्वय जो होता है उस वो सही से नहीं हो पाता, और समन्वय अगर सही से नहीं हो पाएगा तो कम्युनिकेशन संचार कैसे अच्छा होगा। तो इन दोनों का अभाव भी फिर अभाव भी हमें क्या संगठन में देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद विकेंद्रीकरण में क्या होता है, अलग स्तर पर अलग अलग चीज़ होती है, तो जो एक रूपता किसी भी संगठन में होती है वो देखने को नहीं मिलती। जैसे कि मैंने आपको बताया था ना कि मान लीजिए हमारा जो तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन है, अगर वेस्ट बंगाल की बात करें तो चार स्तरीय वहाँ पंचायती राज है, वहीं तमिलनाडु की बात करें तो वहाँ दो स्तरीय है, और वहीं मध्य प्रदेश की बात करें तो वहाँ तीन स्तरीय है। तो इसमें क्या होता है, यूनिफॉर्मिटी जो कि एक रूपता जो होती है किसी भी संगठन की प्रक्रिया में, उसमें कमी या अभाव देखने को मिलता ही मिलता है। क्लियर। तो केंद्रीकरण की प्रक्रिया में संगठन में एक रूपता का अभाव होता है। यहाँ तक क्लियर हुआ?
उसके बाद विकेंद्रीकरण का ये फायदा, जैसे कि हम केंद्रीकरण में कहा था कि वो राष्ट्रीय हित में ज़्यादा सोचता है, वहीं ये कहा गया जो हमारा विकेंद्रीकरण होता है वो राष्ट्रीय हित की जगह स्थानीय हित को ज़्यादा महत्व देता है। अब आप खुद ही सोचिएगा, अगर स्थानीय हित को ज़्यादा महत्व देंगे तो क्या हमने बोला था कि देश सबसे पहले आता है, लेकिन अगर स्थानीय हित को देखेंगे तो हो सकता है उसमें हमारा राष्ट्रीय हित कुछ अहित हो रहा हो, पॉसिबिलिटी ना रीजनलिज्म में कुछ राष्ट्रीय अहित हो रहा हो, क्षेत्रवाद में हमारे उसमें राष्ट्र को बहुत बड़ा अहित है कि अगर क्षेत्रवाद बढ़ावा देता है तो क्या होता है, केंद्रीकरण से क्षेत्रवाद की पॉसिबिलिटीज बढ़ जाती है, और पॉसिबिलिटीज बढ़ेगी तो क्या होगा, हमारे देश की जो एकता है और अखंडता उस पर हानि पहुंचेगी। इसलिए ये कहा जाता है कि जो हमारा विकेंद्रीकरण होता है वो एक दोष की तरह काम करता है, जो कि राष्ट्रीय हित में ना होके बल्कि स्थानीय हित में काम करता है। और स्थानीय हित का जो होता है हमारे देश के केंद्रीय, जो हमारे देश का केंद्रीकरण के सॉरी जो हमारे देश के जो क्षेत्रवाद है उसे बढ़ावा मिलेगा, और हमारे देश की अखंडता और एक रूपता है जो हमारे देश का, देश में जो जो कहते हैं ना अनेकता में एकता, भारत की विशेषता, उस चीज़ को भी बहुत ज़्यादा हानि पहुंचाने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो I think guys यहाँ तो सबको सब कुछ क्लियर होगा। अगर क्लियर नहीं है तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, या मुझे टेलीग्राम पे Let's Crack MP exam को ज्वाइन करना नहीं भूलिएगा, वहाँ पूछ सकते हैं, या वहाँ मैं आपको मिल जाएगा तो वहाँ से भी आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो Let's Crack MP exam को ज्वाइन करना नहीं भूलिएगा, करें ताकि आपको क्लासेस की अपडेट मिल सके और टाइम टू टाइम आपको सारी चीज़ें मिल सके, ठीक है। इसके अलावा हमारी एक बजे पॉलिटी की क्लास होती है, तो कल हमने ये पढ़ लिया। अब हमें जो पढ़ना है, सॉरी, अब हमें जो पढ़ना है वो हम इसमें दो भाग बढ़ते हैं। एक हमारा पड़ता है समन्वय, क्योंकि समन्वय हर जगह आता है। समन्वय क्या होता है, और समन्वय के साथ हमारा एक और टॉपिक बचेगा पर्यवेक्षण, ठीक है, सुपरविजन, कि किस तरह से उच्च स्तर निम्न स्तर पर पर्यवेक्षक पर्यवेक्षक का काम करता है, सुपरवाइजर का, तो उन सब चीज़ों को देख लेंगे। तो ये जो होता है हमारा इंडियन पॉलिटी, ये हमारा नेक्स्ट वीक या ज़्यादा से ज़्यादा तेईस नवंबर तक हम इसे वाइंड अप कर देंगे। तो इसके अलावा मैं आपके लिए लाऊंगी फिर यहाँ सोशियोलॉजी, ठीक है, सोशियोलॉजी के बारे में हम पढ़ेंगे। और सोशियोलॉजी जब मैं आपको पढ़ाऊंगी तो फिर हम उसका जो पूरा यूनिट है, मुश्किल से पंद्रह क्लासेस लगेंगे, हम सोशियोलॉजी को निपटा के फिर हम कोई नया सब्जेक्ट में आपके लिए लाऊंगी। साथ ही साथ हमारा तीन बजे हिस्ट्री भी चलेगा, जिसे पूरा दिसंबर चलेगा, तो हिस्ट्री हमारा यहाँ चलेगा जिसे हम पूरे दिसंबर में कवर करेंगे, ठीक है। तो हमारा इतिहास यहाँ चालू रहेगा और ऑलमोस्ट आज मैं कोशिश करूंगी कि दिसंबर में पूरा इतिहास को भी वाइंड अप करें। थोड़ी सी हम लंबी क्लासेस ले लेंगे, मीन्स एक की जगह हम डेढ़ पौने दो घंटे की क्लास ले लिया करेंगे, ताकि हमारा जो इतिहास है वो हम कवर कर पाए। और रात में नौ बजे मैं आप सभी के सामने टॉपिक वाइज एमसीक्यूज के लिए साथ में आती हूँ। साथ ही बहुत जल्दी मैं आपके लिए सोशियोलॉजी लाऊंगी। सोशियोलॉजी के बाद मैं दिसंबर में आपको एनवायरनमेंट भी पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है। साथ में इस महीने के एंड में मैं आपको यूनिट फोर भी कवर, मतलब पूरा जो पेपर फोर है वो भी मैं आपको कंप्लीट करवा दूंगी। एंड कोशिश है मेरी आपसे कि एंड ऑफ नवंबर तक मैं आपको प्रारूप लेखन जो है वो भी कंप्लीट करवा दूं। तो मैंने काफ़ी चीज़ें आपकी कंप्लीट करवा दी, पेपर टू का पूरा भाग एक और भाग बी का समाज समाजशास्त्र का जो भाग है वो भाग एक का हम लोग ने एंशिएंट हिस्ट्री।
और सॉरी पेपर वन का भाग एक का ए का, साथ ही पेपर सिक्स का हम लोगों ने प्रारूप लेखन कर लिया। और उसके बाद हमने पेपर थ्री का मैं आपको एनवायरनमेंट करवाऊंगी, पेपर फोर ऑलरेडी मैंने करवा दिया। तो जैसे ही मैं प्रारूप लेखन आएगा, खत्म होगा, मैं कोशिश करूंगी आपकी हिंदी जो है जो हिंदी है वो मैं आपकी कंप्लीट करवा दूं, ताकि हम पेपर फाइव को भी, जिसके टोटल पंद्रह टॉपिक है, तो उन पंद्रह टॉपिक को भी हम पूरा डिटेल से डिस्कस करके ख़त्म कर दें। क्लियर? तो गाइस सब्सक्रिप्शन लेना मत भूलिएगा। मेरा कोड है वैशाली, मेरा कोड यूज़ करेंगे तो आपको सारे पेड कोर्सेज जो भी हमारे Unacademy पे उन सभी पे आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलता है। तो गाइस एक साल का जो MPPSC VYAPAM का सब्सक्रिप्शन है उसकी कीमत है आठ हज़ार आठ सौ रुपये, वहीं दो साल की कीमत है बारह हज़ार आठ सौ रुपये। लेकिन वहाँ पर भी आप मेरा कोड लगाते हो जो कि वैशाली, तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलता है। एंड एक साल का जो आपको पड़ता है वो पड़ता है सात हज़ार नौ सौ बीस का, वहीं दो साल का पड़ता है आपको ग्यारह हज़ार पाँच सौ बीस का, जो अपने आप में बहुत कम है। और साथ ही में हम आपको कम टाइम में केवल आपको मेरी क्लासेस नहीं बल्कि जितने भी एजुकेटर अवेलेबल है हमारे Unacademy पे सबकी क्लासेस आपको अवेलेबल होती है। साथ ही छः महीने, बारह महीने और चौबीस महीने पे हमारा आपके लिए नो कॉस्ट ईएमआई का भी ऑप्शन अवेलेबल है। तो आप ईएमआई पे भी, नो कॉस्ट ईएमआई पे भी हमारा अपना सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। तो ये सात हज़ार नौ सौ बीस हुआ और ये ग्यारह हज़ार पाँच सौ बीस हुआ, जो कि मार्केट प्राइस से काफ़ी कम है। और इस प्राइस में आपको हम प्री और मेंस दोनों की ही बिल्कुल डिटेल तैयारी करवाते हैं, जिससे क्या फ़ायदा होगा आपको, जब आप दोनों की तैयारी करेंगे और जितने एजुकेटर तो रोज़ एक एक घंटे क्लास होती है, आप अगर वो भी पूरी कर लेंगे तो तीन से चार महीने में ऑलमोस्ट सारे टीचर्स मिलकर आपको सारा कोर्स कंप्लीट करवा देंगे। उससे ये होगा कि हमारे ऑलरेडी बैचेस चल रहे, टॉपर्स बैच हिंदी मीडियम चल रहा है, टॉपर्स बैच English मीडियम में जो अक्टूबर में चालू हुआ है, जिसमें मैं आपको Economics और एनवायरनमेंट पढ़ाने वाली हूँ, और हिंदी वाले कोर्स में मैं आपको वही एनवायरनमेंट या अपना इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट पढ़ाऊंगी। तो इस तरह से हम लोग सब कुछ बहुत जल्दी कवर करने वाले। तो निश्चिंत रहिए, परेशान मत होइए, केवल सब्सक्रिप्शन ले लीजिए आपके सारे कोर्सेज। साथ ही आपको वहाँ बायलिंगल हमारी मैगजीन जो है जिसे हम लोग कहते हैं वर्चस्व, वो भी आपको बाय मंथली, मंथ में दो बार आपको पार्ट ए और पार्ट बी में मिलेगी। ठीक है, तो thank you guys, thank you so much. कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके बताइएगा। एंड मेरा कोड है Vaishali, V A I S H L I. अगर आप इससे सब्सक्रिप्शन लेते हैं सारे पेड कोर्सेज पे तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलता है। तो Unacademy को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, Let's Crack MP exam को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, बेल आइकन जरूर हिट करिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके, और साथ ही टेलीग्राम पे Let's Crack MP exam को ज्वाइन करना नहीं भूलेगा। प्लीज गाइस सब्सक्राइब एंड हम फिर मिलते हैं मंडे को अब। And for all of you guys happy Diwali in advance, क्योंकि अब हम मंडे को मिलेंगे। तो bye bye, take care and सुरक्षित रहिए एंड साथ ही सुरक्षित रूप से ही दिवाली को भी मनाइएगा। ठीक है, be safe guys, bye bye, take care, have a nice day, bye.